Next level.
नमस्ते, मैं हूं Dev, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम बात करने वाले हैं FL STUDIO के अंदर अमेजिंग सीक्रेट्स जो मैं डेली लाइफ में यूज़ करता हूं। आशा करता हूं आप में से काफ़ी लोगों को वो नहीं पता होंगे और जिनको मालूम होंगे वो रिवीजन कर लेंगे, right. Let's jump into it. पहला सीक्रेट, मैं यहाँ से कोई भी एक मेलोडी बनाता हूँ। चलिए यहाँ गया। मैं आशा करता हूँ आप लोग हेडफोन्स पे सुन रहे हैं तभी आपको ये सीक्रेट पता लगने वाला है। मैं जल्दी से इसे ऑडियो में कन्वर्ट कर लेता हूँ। क्विक रेंडर ऑडियो क्लिप, ये पकड़ा मैंने, यहाँ पर आ गया और हम सुन रहे हैं। तो डबल क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे प्री कंप्यूटेड इफेक्ट्स। अगर आप इन पे क्लिक कर देते हैं तो बहुत सारे और नॉब्स आती हैं, जिनमें से एक नॉब है यहाँ पर स्टीरियो डिले। आप इसको आगे पीछे जब मूव करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसकी वेव फॉर्म में थोड़ा फ़र्क आ रहा है, राइट। वो एक्चुअली क्या आ रहा है, स्टीरियो डिले अगर मैं आपको बताऊं, आपका लेफ्ट चैनल और आपका राइट चैनल दोनों से जो सिग्नल आ रहा है थोड़ी सी उसमें डिले है। अगर मैं फॉर एग्जांपल आप हिंट पैनल में देखेंगे, मैं इधर लेके जा रहा हूँ तो वहाँ राइट लिखा आ रहा है परसेंटेज, मैं लेफ्ट लेके जाता हूँ तो बता रहे हैं कि लेफ्ट चैनल की परसेंटेज वो बता रहा है कि फॉर एग्जांपल कोई भी साउंड, कोई भी मेलोडी जो भी चल रही है, ये राइट में आई और उससे कुछ देर बाद वो लेफ्ट से आई, बस इतना ही। तो उससे आपको एक वाइड, एक स्टीरियो इमेज की वाइब आती है, एक बहुत ही अच्छी फील आती है। तो मैं आशा करता हूँ आप हेडफोन्स पे देख रहे होंगे। देखिएगा अभी बिल्कुल ज़ीरो है, राइट क्लिक रीसेट, बहुत स्लाइट आपको हल्का सा करना है। आप हेडफोन में देख रहे होंगे वो आपको एक हल्की सी वाइड फील दे रहा होगा। आपने इतना ज़्यादा नहीं कर देना, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा लेटेंसी हो जाएगी। देखिएगा टोंग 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 अलग अलग सुन रही है, एक लेफ्ट में और दूसरी थोड़ी देर बाद वो राइट में, राइट। सेकेंड ट्रिक, हम यहाँ गए, कोई भी एक किक ली, चलिए मैं चलिए मैंने किक ले ली, double click, right click, edit in audio editor, मैं चला गया एडिसन के अंदर। अब मुझे चाहिए कि दुम थोड़ी एट ओ एट भी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, किक के नीचे एट ओ एट रखते हैं, बाद में उसे साइड चेन करते हैं। पुराना तरीका, नया तरीका, इतने से एरिया मैंने सेलेक्ट कर लिया ऑल्ट प्रेस करके, या फिर चाहे वैसे ही कर लें, राइट। और मैंने क्या किया, control C control V V V V V, मैं कंट्रोल वी प्रेस करता जा रहा हूँ और देखिए वो उतना ही एरिया वहाँ पर आगे बनाता जा रहा है।
काफ़ी सारा कंट्रोल we करने के बाद ये देखिए, तो मैं ये जितना भी मैंने बनाया इस एरिया को मैं कर लेता हूँ सिलेक्ट। और मैं क्या करता हूँ, कंस्ट्रक्शन चल रही है, आई होप मेरी आवाज़ आपको क्लीन आ रही हो। एक दो तीन चार, चौथी जो ऑप्शन है वो है रन। यहाँ क्लिक किया, जनरेशन, यहाँ से गए साइन जनरेटर, इस पर क्लिक किया और मैंने कहा एक साइन जनरेट कर दो। कितनी फ्रीक्वेंसी की? आ, मुझे बेस चाहिए तो चलिए चालीस पैंतालीस तकरीबन रख लेते हैं। हेडफोन्स में ही पता लगेगा, मोबाइल के स्पीकर में लो फ्रीक्वेंसी नहीं सुनने वाली। मैं यहाँ पर कर देता हूँ फोर्टी एट, ठीक है। वॉल्यूम मैंने कहा जो ओरिजिनल है उससे थोड़ा कम हो जाए, कितना, पॉइंट एट पॉइंट सेवन हो, ठीक है। फेस छेड़ना है नहीं, बस रन कर दिया। और ये देखिए, आप देख रहे हैं लो फ्रीक्वेंसी एग्जैक्टली 48 हर्ट्ज की। अब मैं क्या करने वाला हूँ, बस मैं यहाँ गया डबल क्लिक, डीसिलेक्ट हो गया और मैं यहाँ पर गया ये ऊपर ये नीचे और फिर ये इसके साथ कनेक्ट हो जाए। तो मैं क्या करने वाला हूँ, इतना एरिया मैंने पकड़ लिया। ये जो आराम से मैं पकड़ पा रहा हूँ ये मैं ऑल्ट प्रेस करके कर पा रहा हूँ, राइट। सिलेक्ट किया, डिलीट कर दिया। तो आप देख रहे हैं जब मैंने वो काट दिया, अब जो मेरी पिछली किक थी उसका ट्रांजिएंट और उसके साथ वो धीरे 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 बिल्कुल परफेक्टली वो मर्ज हो जाएगा। आपको आसानी से उसे अच्छी तरह से काटना है। आप चाहते हैं थोड़ी वो डाउन हो तो आगे मैंने सिलेक्ट कर लिया, यहाँ गए और मैंने कर दिया फेड आउट। चलिए थोड़ा फेड आउट भी हो गया, बंद किया, सुनते हैं, राइट। तो किक के साथ ही वो सब आ रही है, कोई नीचे अलग से सब, कोई अलग से एट एट रख के आपको साइड चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट ट्रिक, आप अपनी किक को, स्नेयर को एक अच्छा पंच देना चाहते हैं। चलिए मैंने एक बहुत ही सिंपल लाइट सी किक ली है, मैं चाहता हूं इसमें अच्छा पंच आए। किसी भी नंबर में ले गए, चलिए सात नंबर में है, यहाँ क्लिक किया और मैंने यहाँ पर ले लिया है एक सॉफ्ट क्लिपर। चलिए अब मैं ये पोस्ट जो है ये मैं हल्की सी डाउन कर रहा हूँ, बहुत हल्की सी। क्यों? क्योंकि मैं उसके अंदर जो पंच ऐड करूंगा हो सकता है सिग्नल क्लिप ना कर जाए, तो मैंने सॉफ्ट क्लिपर लेकर जो पोस्ट है थोड़ी कम कर दी, राइट। अब मैं क्या करने वाला हूं, इस पर डबल क्लिक किया, यहां गए मिसलेनियस फंक्शंस में और यहां लेवल एडजस्टमेंट में एक और वॉल्यूम नॉब है। ये सैम्पलर में भी होती है और इसमें भी होती है। ये टेक्निकली एक प्री एम्प की नॉब है। प्री एम्प आप सबको मालूम है, जो लोग रिकॉर्डिंग करते हैं वहां प्री एम्प होता है। अब देखिएगा, इसे सिलेक्ट कर लेते हैं।
आप देख रहे हैं कितना सही पंच आ गया। इसके बावजूद वो क्लिप नहीं कर रहा है, वो ज़ीरो को क्रॉस नहीं कर रहेगा यहाँ पर, वो वही है। क्यों? क्योंकि मैंने सॉफ्ट क्लिपर लेकर जो है उसकी पोस्ट डाउन कर दी थी। पंच देख रहे हैं आप, मैं सिर्फ इसे ऑप यही ली, आ, ये वाली थी ना, चलिए मेक यूनिक कर देते हैं, राइट, और इसको बाहर ले आते हैं और इस पर कुछ इसे रीसेट कर देते हैं। ये मेक यूनिक है। चलिए अब अब ये दो, पहले ये ये थी, अब ये है। ह्यूज डिफरेंस हेडफोन्स में। नेक्स्ट ट्रिक, आप क्या करते हैं, कोई एक पैटर्न लिया, डबल क्लिक किया, प्लस पे क्लिक किया, यहाँ से हमने कोई एक वीएसटी ले लिया, राइट क्लिक किया, पियानो रोल में गए, वहाँ कोई मेलोडी बनाई, वापस आए, फिर उसे किसी नंबर में मिक्सर चैनल असाइन किया, मान लीजिए सिक्सटीन फिफ्टीन कोई भी, जो भी आपको लेटेस्ट मिला, दो तीन पाँच आठ, राइट, और फिर आप यहाँ गए, फिर आपने यहाँ जाके उसके ऊपर इफेक्ट्स लगाए। काफ़ी लंबा प्रोसेस। इजी प्रोसेस क्या है? बहुत सिंपल, एफ एट, आपने एफ एट प्रेस किया और आपके सामने ये प्लगइन पिकर आ गया। आप लेफ्ट साइड पे देखेंगे तो प्रोडक्शन जितनी भी मेलोडी वगैरह हम बनाते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, साउंड डिज़ाइन करते हैं, वो वाले वी एस टी आ गए हैं, सिंथ आ गए हैं। राइट साइड पे मिक्सिंग और मास्टरिंग वाले वी एस टी आ गए हैं, राइट। तो लेफ्ट साइड पे आपको दूर से ही दिख रहा है वो हार्मलेस है, वो हार्मर है, साथ में नाम भी आ रहा है। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक वी एस टी ले लेता हूँ, कौन सा लें कौन सा लें, चलिए एफ एल कीज़ लिया था, राइट। अब देखिए मैंने सिर्फ एफ एट प्रेस किया था, ये पकड़ा, ये मेरे हाथ में ही है, मैंने माउस प्रेस करके रखा हुआ है, अभी ये मेरे हाथ में है, कहीं भी जाके मैं छोड़ दूंगा। चलिए मैं यहाँ छोड़ता हूँ एंड दैट्स इट. कलर भी अपने आप हो गया है। उस पर डबल क्लिक करूंगा वो वी एस टी भी खुल जाता है। इस पर डबल क्लिक करूंगा अपने आप वो पियानो रोल खुल जाता है। और मैं मिक्सर में जाता हूं तो अपने आप नाम और कलर के साथ वो असाइन भी हो रखा है मिक्सर चैनल में, सिर्फ एक बटन दबाकर एफ एट से। वो जो तीन चार बटन्स का प्रोसेस था कि मैंने पहले सिलेक्ट किया, फिर राइट क्लिक करके पियानो रोल में गए, फिर मिक्सर चैनल असाइन किया, वो सारा प्रोसेस एक ही बटन से हो गया। अमेजिंग ट्रिक, बहुत ज़्यादा स्पीड इससे बढ़ जाती है। तो आज के लिए फिलहाल इतनी ही ट्रिक्स, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही अमेजिंग हिडन ट्रिक्स थी। आशा करता हूँ आप में से काफ़ी लोगों को ये नहीं मालूम थी और जिनको याद भी थी उन्हें रिवाइज हो गए हैं। Dev next level dot in मेरी वेबसाइट, उसके ऊपर आप जाएंगे, सैंपल पैक वही इक्कीस रुपये वाला जिसका मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था किस तरह से बन सकता है, वो आप जाकर परचेस कर सकते हैं। डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड की ही ऑप्शन है। मैंने कोशिश की जी पे और पेटीएम मैं इनेबल नहीं कर पाया, क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली मुझे इतनी ज़्यादा वेबसाइट जो है कोडिंग कह लीजिए या वेब डिज़ाइनिंग कह लीजिए, इतनी नहीं आती। इतनी ही बहुत है कि मैं वेब डिज़ाइन खुद ही कर पाया, अकेला एक इस कमरे में बैठ के वेबसाइट भी बन गई है और सारा सैंपल पैक भी बन गया है। मेरे लिए वही बहुत बड़ी बात है, राइट। तो यहाँ से जाके आप परचेज कर सकते हैं। Instagram dot com slash Dev next level मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। Facebook dot com slash Dev next level page को ज़रूर लाइक कीजिए और मेरा नया channel Dev next level beats इसे ज़रूर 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 सब्सक्राइब करेंगे। और हमारा जो अपना चैनल है Dev Next Level, इसको तो आप सब्सक्राइब करने वाले ही हैं। मिलते हैं किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.